हे गाइस गुड मॉर्निंग तो अभी हो रहा है सुबह का सवा नौ या साढ़े नौ बज रहा होगा, मैं टाइम देख करके नहीं आई हूँ। और कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे और अपने अपने घरों में फैमिली के साथ, बच्चों के साथ ढेर सारा एंजॉय कर रहे होंगे। और खाना तो बन चुका है, सब्ज़ी, रोटी, आलू, गोभी की। और जो हरा वाला प्याज था ना, जो मैं पकौड़ी की वीडियो डाली थी, पकौड़ी में बनाई थी बृहस्पतिवार को और आज है शुक्रवार। तो अभी सुबह का टाइम है और थोड़ा सा आलू का मसाला जो मैं बनाई थी मिर्ची के पकौड़े में भरने के लिए, वो भी बच गया है, ये देखिए। तो इसका मैं जा रही हूँ सैंडविच बनाने तो वही रेसिपी भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और ये रही टमाटर और हरे धनिए की चटनी जो कि काफ़ी टेस्टी बनी थी, खट्टी, तीखी, चटपटी एकदम से। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और आज मुझे ढेर सारा काम है, अभी मैं दिखाती हूँ आपको क्या काम आज करना है। क्या हुआ था ना, मैं जब आई थी यहाँ पे रहने तो घर तो सेट हो गया था और फिर से मुझे करना पड़ेगा। जो अलमारी है ये मुझे फिर से करना पड़ेगा क्योंकि सारा फैला हुआ है, ये खाली हुआ है। यहाँ पे हमारी टीवी रखी हुई थी जो कि अब चली गई है वहाँ वहाँ पे तो ये मुझे एरिया क्लीन करना है और साफ करना है। तो सारा दिन ऐसे ही चलने वाला है काम धंधा में। और मुझे आज ना बेडशीट भी धोना है, घर में सारे बेडशीट जो है थोड़े गंदे हो गए हैं तो वो भी धोना है। तो मैं सोच रही हूँ काम में लगने से पहले कुछ बना खा लिया जाए। सब्जी तो बन चुका है, रात की अभी कढ़ी बची हुई है, मैं कढ़ी भी बनाई थी पकौड़ी वाली, चने की दाल की पकौड़ी वाली, जो दाल पीस करके बनाते हैं वो, तो वो रखी हुई है। और थोड़ा सा चावल बना दूँगी, तो बच्चे बोल रहे हैं मम्मी चावल बना दो, कढ़ी रखी तो खाएँगे साथ में, तो उसी से हो जाएगा नाश्ता, मतलब खाना हो जाएगा। और नाश्ते के लिए मैं अपने लिए बना रही हूँ सैंडविच। ये देखिए आटे वाला ब्रेड लाई हूँ, अभी अभी जा करके लाई हूँ, तो बच्चे भी खाएँगे सैंडविच। बोल रहे हैं मम्मी मेरे लिए भी बना देना, तो मैं बना दूंगी उनके लिए भी। और हाँ, मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे वीडियो को पूरा देखा कीजिए गाइस। मुझे पता है कि आप लोगों का भी समय कीमती है, मगर उसी में से थोड़ा सा समय निकाल करके पूरा वीडियो देखा कीजिए। मेरे लिए भलाई हो सकता है, मुझे अच्छा लगेगा, मतलब मेरे लिए कुछ अच्छा हो सकता है, इसीलिए मैं बोल रही हूँ। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, बिल्कुल फ्री है, कोई एक रुपया नहीं लगने वाला है, डाटा नहीं लगेगा, कोई चार्ज नहीं लगेगा। तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, अभी ही कर दीजिएगा, नहीं तो फिर बाद में आप लोग भूल जाइएगा।
तो गाइस सैंडविच बनाने के लिए सबसे पहले मैं एक ब्रेड का स्लाइस ली हूँ और उसमें एक तरफ ग्रीन चटनी लगा दी, जो हरी धनिया की चटनी जो मैं घर पे बनाई थी वही है। और उसके बाद इसमें लगा देना है जो आलू का हम मसाला बना करके रखे हैं वो, और एक तरफ़ टमाटो केचप लगा देना है। आप चाहें तो हरी वाली चटनी लगा करके ही बनाएँ या फिर टमाटो केचप लगा करके ही बनाएँ, दोनों तरीके से आप बना सकते हैं। या फिर आप चाहें तो इसमें अपने पसंद के अनुसार पत्ता गोभी या टमाटर, प्याज ये सब भी काट करके डाल सकते हैं। मैं तो ऐसे ही सिंपल वाला बना रही हूँ क्योंकि मेरे पास ये आलू की पिट्ठी बची हुई थी तो इसीलिए मैं बना रही हूँ। फिर भी ये सैंडविच ना काफ़ी टेस्टी लगती है खाने में। तो आप लोगों के पास भी अगर बच जाए या कोई सूखी सब्ज़ी भी बच जाए तो उसको भी इसी तरीके से मैश करके और बना सकते हैं, काफ़ी टेस्टी बनती है। और थोड़ा सा तवे पे घी लगा करके या तेल लगा करके और अच्छे से इसको दबा दबा करके क्रिस्पी होने तक सेक लीजिएगा और आपका टेस्टी और चटपटा सैंडविच बन करके तैयार हो जाएगा। एकदम खाने में लाजवाब लगेगा और इधर गर्मा गर्म चाय भी बन जा रहा है। तो हम लोग धूप में ही बैठ करके चाय और सैंडविच इंजॉय करेंगे, उसके बाद आगे का काम करेंगे।
चाय नाश्ता हमारा हो चुका है गाइस, और अभी किचन वैसे ही थोड़ा गंदा है, मैं साफ़ नहीं करूँगी, थोड़ी देर बाद करूँगी। और अभी मैं जा रही हूँ अपने सिर में तेल लगाने, क्योंकि मुझे ना बाल धोना है, शाम के टाइम नहाऊँगी सारा सफ़ाई करके, तो इसलिए तेल लगा रही हूँ, थोड़ी देर धूप में बैठूँगी, उसके बाद काम करूँगी।
और अभी चाय नाश्ता करने के बाद मुझे ना अपने बालों में तेल लगाना था, क्योंकि जब मैं बाल धोती हूँ ना तो उससे दो या तीन घंटा पहले या एक दिन पहले ही तेल लगा लेती हूँ। तो तेल मैं अधिकतर मैं खुद नहीं लगाती हूँ, राधिका से ही लगवा लेती हूँ, क्योंकि अच्छे से लगा देती है। और मेरे ना सिर में दर्द भी हो रहा था तो थोड़ा आराम मिल जाता है इस तरीके से मालिश करवा लेने से सिर में। तो मैं वही बोल रही थी कि धूप में बैठ करके, और अभी अच्छी खासी थोड़ी धूप निकल रही है तो थोड़ा सा धूप में भी बैठना चाहिए हमें, तो इसीलिए मैं धूप में बैठ करके और सिर में मालिश करवा ले रही हूँ। और उसके बाद उसके साथ साथ में ही मैं एक पैरदान बनाने के लिए भंदा डाल रखी थी, जो कि काफ़ी दिनों से ऐसे ही पड़ी थी। तो मुझे लगा कि ऐसे खाली बैठी हूँ तो साथ में बना ही ले रही हूँ, जो भी थोड़ा सा बन जाए तो वही मैं लेकर के बैठ गई थी बनाने के लिए। और राधिका मेरे सिर में आराम से मालिश कर रही थी और मुझे काफ़ी ज़्यादा आराम भी मिल रहा था। तो काफ़ी टाइम तक हम लोग ऐसे ही बैठ कर इंजॉय करते रहे। और उसके बाद थोड़ा सा और भी फ़ोन भी आ गया था तो मैं बात भी करने लगी थी। और काफ़ी लेट भी हो गया था मुझे काम शुरू करने में, जो घर का मुझे क्लीनिंग का काम करना था। तो दोपहर तो हो गया था, तो फिर हम लोग खाना वाना खा करके ही लगे थे, क्योंकि लगने के बाद ना क्या होता है कि फिर हम उसी काम में लगे रह जाते हैं और फिर खाने का बिल्कुल अगर भूख भी लगा रहता है तो भूख मर जाता है कि पहले काम पड़ा है तो वही कर लें। तो अच्छा है कि आप खा करके ही, खा पी करके पेट भरा रहेगा तो फिर काम करने में भी मन लगता है। तो पहले तो मैं सोची थी ना कि खाली ऊपर वाला ही अलमारी साफ़ करूँगी, तो सारा सामान पहले मैं उतार करके और बेड पे ही रख दी हूँ और फिर इसको अच्छे से झाड़ करके और मैं पेपर ला करके रखी थी। तो मैं सोची कि जब साफ़ कर ही रही हूँ तो चिपका दे रही हूँ साथ के साथ ही, एक ही बार सारा हो जाएगा। तो पहले तो मेरे दिमाग में आया कि बस खाली ऊपर वाले में ही पेपर चिपकाऊँगी, क्योंकि इस पर मुझे थोड़े क्रीम वगैरह का जो डब्बा वगैरह नहीं रहता है वो सब रखना है।
फिर मेरा मन किया कि नहीं, पूरा ही खाली करके और फिर मैं साफ़ करके तभी मैं रखूँगी। तो फिर मैं पूरा अलमारी खाली की, पहले ऊपर चिपका दे, चिपकाने के बाद ही पूरा खाली की थी। और करने के बाद फिर पूरा अलमारी खाली करके, झाड़ करके और फिर मैं फेविकोल से पेपर चिपकाई थी। और फेविकोल में ज़्यादा इस्तेमाल नहीं की थी कि ऐसा नहीं कि पूरे अलमारी पे लेप लगा करके तब पेपर में नहीं चिपकाई हूँ। ऐसे चिपकाई हूँ ना कि जब हम उखाड़े इसको तो फर्श पे ज़्यादा मतलब दाग ना हो, इस तरीके से ही मैं चिपकाई हूँ। बस दो तीन जगह बूंद के हिसाब से ही मैं फेविकोल लगाई हूँ। बस इसको सपोर्ट मिलने के लिए कि अच्छे से चिपका रहे मतलब उखड़े भी नहीं। और ये हार्ड वाले पेपर हो, पेपर हैं मतलब कि एक तो मुलायम आता है, जो कि जल्दी ख़राब हो जाता है तो वो वाला नहीं है, ये हार्ड वाला है। और ये पाँच रुपये का एक पीस आया है, जो हम हल्का वाला लाते हैं, वो तो तीन रुपये का ही एक पीस मिलता है तो ये मैं थोड़ा हार्ड वाला ही लाई थी। तो सारे पे पेपर मैं चिपका दी हूँ और उसके बाद फिर से मुझे करना पड़ रहा है सारा कपड़ा सेट, क्योंकि घर फैला हुआ ही है तो अब अच्छे से हो ही जाए। और मुझे ना आज अपने बेडशीट भी चेंज करना था क्योंकि गंदा भी हो गया था ज़्यादा। तो सारा तकिए का कवर मैं निकाल करके और सारा कपड़ा जो इकट्ठा धोने वाला जो कपड़ा है उसको मैं बालकनी में रख दी हूँ धोने के लिए और दूसरा चादर डाल दी हूँ और तकिया उकिया सारा लग चुका है। और अभी मुझे झाड़ू लगाना है क्योंकि झाड़ू लगाने से पहले ही मैं बेड वगैरह सारा जितना भी झाड़ने वाला काम था जो कि धूल मिट्टी गिरे वो सारा काम हो गया है। और उसके बाद मैं झाड़ू लगा दे रही हूँ तो सारे कमरों में झाड़ू लगाऊँगी और उसके बाद मुझे करना क्या है कि कपड़ा भिगोना है धोने के लिए। तो अभी जैसे सर्दियाँ शुरू हो गई हैं तो गर्मी में तो मैं नॉर्मल पानी में ही कपड़े धोती हूँ और जब सर्दियाँ शुरू हो गई हैं और चादर वगैरह मुझे धोना है तो मैं ना थोड़ा सा गर्म पानी इस्तेमाल करती हूँ। गर्म पानी पानी खौला लेती हूँ एक भगोने में और फिर ठंडे पानी में मिक्स कर देती हूँ। ज़्यादा गर्म भी नहीं रखती हूँ कि हाथ जल जाए और उसी में सरफ का पाउडर मतलब निरमा पाउडर डाल करके जो भी आप सरफ इस्तेमाल करते हैं, वही मैं डाल देती हूँ और फिर सारे कपड़े को भिगो करके एक बाल्टी में रख देती हूँ। कम से कम आधा घंटा तक या दस से पंद्रह मिनट तो पक्का ही टाइम देती हूँ फूलने के लिए। मगर ये कपड़ा तो काफ़ी देर फूला था क्योंकि मैं कपड़ा भिगो करके फिर चली गई थी। मुझे किचन की भी क्लीनिंग करनी थी क्योंकि किचन काफ़ी गंदा हो गया था। और जिस दिन ये वीडियो बना है उस दिन तो बस दोपहर से ले करके सारा मतलब काम ही काम हो रहा था। काफ़ी ज़्यादा ताम झाम हो जाता है जब हमें क्लीनिंग करना होता है। और जब हम डीप क्लीनिंग करते हैं ना कि सारा सामान उतारो, फिर झाड़ो, फिर साफ़ करके उसको रखो तो फिर ज़्यादा टाइम लग ही जाता है। और किचन भी आप देखेंगे, नोटिस करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा फैला पड़ा है। चाहे हम कितना भी खाना बनाते बनाते डब्बा सेट करें, मगर फिर भी गंदा हो ही जाता है। तो वही कोई डब्बा इधर कोई उधर रखा गया था तो मैं सारे को जगह पे रख रही थी। और जो भी मुझे सामान, सब्ज़ी वगैरह जो कि खाली करना था बर्तन से, वो खाली करके बर्तन में पानी में डाल दी थी फूलने के लिए। और आज बर्तन भी काफ़ी ज़्यादा मुझे धोना था क्योंकि रात वाला भी थोड़ा सा जो कुकर वाला, चावल वाला जो कुकर था वो भी ऐसे ही पड़ा हुआ था। और कढ़ी बनाई थी तो कढ़ी वाला भगोना भी तो इसीलिए बर्तन काफ़ी ज़्यादा था। और मैं ना दोपहर में चावल बनाई थी तो चूल्हे पे थोड़ा सा चावल का पानी गिर गया था क्योंकि मैं भगोने में बनाई थी।
गुड इवनिंग गाइस, अभी हो चुका है शाम का पक्का सवा छः बज चुका है और अभी काम खत्म हुआ है। और और अभी आपको ना अलमारी दिखा दे रही हूँ, ये देखिए सेट हो चुका है। देखिए किस तरीके से ऊपर इस तरीके से मैं रख दी हूँ सारा सामान। और इसमें सॉस नहीं है, सरसों का तेल है जो कि गांव का पिराया हुआ है, इसी वजह से यहाँ रखा हुआ है मालिश करने के लिए। और इस पे मेरा कपड़ा और सबसे नीचे वाले पे राधिका और दीपिका का है और स्वेटर है। अभी ना इन सब पे पर्दा लगाना पड़ेगा। पर्दा मुझे ढेर सारा इकट्ठे दस पर्दा खरीदना है तो पर्दा भी लगाना है। और इधर बच्चे जो कि मखाना एंजॉय कर रहे हैं, दिव्यांशु अपना फोन में कार्टून देख रहा है। और ये भी सेट हो ही गया लगभग, थोड़ा बहुत और बाकी है और भी कुछ सामान लाना है। इतना सजा है। सुबह की चाय से वीडियो का शुरुआत की थी और इवनिंग के टाइम वाली चाय से वीडियो को एंड कर रही हूँ। तो आज मैं कोई अलग सी रेसिपी तो नहीं शेयर करूँगी, बस यही रूटीन ही दिखाई हूँ आपको। और मैं ना ये जो टीवी यहाँ पे लगा है वो मैं उनसे पहले ही बोल रही थी, जो यहाँ पे लगा हुआ है पहले ही बोल रही थी कि यहाँ लगा दीजिए, अलमारी वाला जो रेक है उस पर मत रखिए क्योंकि बच्चों का घर है, गिर जाएगा, अगर टूट टूट जाएगा तो फिर नुकसान हो जाएगा। और आखिर में फिर वही हुआ, वहीं पे लगा, मगर पहले वहां पे रखे। तो यही है कि मेरा थोड़ा काम बढ़ गया, फिर से सफाई मतलब अलमारी पे सारा सामान हटाना पड़ा, सेट करना पड़ा, तो टाइम लग जाता है ना, काम भी बढ़ जाता है। तो आज दोपहर से ही लगी रही, दोपहर इसलिए हो गया कि आज अपनी मम्मी से वीडियो कॉल पे काफी देर तक बात की, फिर सासू अम्मा से भी काफी देर तक वीडियो कॉल पे बात हुआ, तो बस बात करने के चक्कर में ही थोड़ा सा लेट हो गया। और अब बस मुझे सब्जी लेने जाना है, अभी सब्जी लेने भी जाना है क्योंकि बस आज भी वही है, प्याज है और बैगन है थोड़ा सा, और आलू वालू कुछ भी नहीं है, तो वही सब्जी लेने जाना है। सब्जी लेकर के आऊंगी तो खाना बनाऊंगी। और अभी बस देखिए आज राधिका के हाथ का चाय है और अभी मैं पी करके ही बता दे रही हूँ। हम्म, और बाप रे एकदम कड़क चाय है, एकदम कड़क चाय बनाई है, मगर अच्छा चाय बनाई है। मैं ही बोली थी बनाने के लिए कि काफी लेट हो रहा था ना, वैसे मैं उतना बोलती नहीं हूँ बच्चों को किचन में काम करने के लिए, मगर इसलिए बोली थी कि काफी लेट हो गया था और नहाते नहाते मुझे ठंड भी लग रहा था और गर्म पानी फिर कितना करती क्योंकि मुझे बाल भी धोना था ना, इसी वजह से मैं ठंडे पानी से ही नहा ली। मैं ही बोली थी राधिका जल्दी जल्दी एक कप बस मेरे लिए चाय बना दो, और नहीं तो मैं इस टाइम पे चाय नहीं पीती हूँ। और अब सबसे पहले जाऊंगी सब्जी लेने, उसके बाद खाना बनाऊंगी और फिर मुझे वीडियो की एडिटिंग भी करनी है। तो इसी वजह इसी तरीके से ना बस काम धंधा चलते रहता है सारा दिन।
और क्या करना है आपको पता ही है, वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फैमिली के साथ, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे और भी अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आते रहूँगी। तो चलिए मिलती हूँ एक और नए वीडियो ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए thank for watching and bye bye guys. अपना ख्याल रखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।